तो क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है, compound interest बताना है अपन को। सम दिया है अपन को चार हज़ार छियानवे रुपये, four thousand ninety six rupees. Rate of interest दिया फिफ्टीन परसेंट का पर एनम का, ठीक है, और two is to one by two year का बताना है। कंपाउंड हो रहा है टेन मंथली, मतलब हर दस मंथ में ब्याज मिलेगा, ठीक है। अगर दस मंथ में ब्याज मिलेगा तो two is to one by two year का मतलब कितना है, देखो दो साल में कितने महीने, बारह महीने, और आधे साल में कितने महीने, हाफ ईयर में छः महीने, तो टोटल हो गए कितने, दो साल में चौबीस महीने है ना, चौबीस छः तीस मंथ हो गए, टोटल हो गए तीस मंथ। और टेन मंथली हो रहा है मतलब कितनी साइकिल बनेगी, तीन साइकिल बनेगी, फर्स्ट साइकिल, सेकंड साइकिल और तीन साइकिल, ठीक है। अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, तो आप बोलो सर बारह मंथ का इंटरेस्ट है पंद्रह परसेंट, तो एक मंथ का हो जाएगा कितना, फिफ्टीन बाय ट्वेल्व परसेंट, और टेन मंथ का कितना हो जाएगा, टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो fifteen by twelve into ten percent, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं कितना आएगा, तो आप बोलो सर ये कट जाएगा छः, ये कट जाएगा पाँच, और ये कट जाएगा कितने दो, और ये पाँच, तो ये आ जाएगा पच्चीस बटे दो, मतलब साढ़े बारह परसेंट, ठीक है। जिसकी फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होती है, वन बाई एट होती है, साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू होती है वन बाई एट। अब तीन साल के लिए रेशो क्या रहता है, रेशो मेथड की अगर अपन बात करें थ्री थ्री वन, ये तीन साल के लिए compound interest का रेशो रहता है, ठीक है। तो सम क्या है, आप बोलोगे सर फोर जीरो नाइन सिक्स हमें पहले साल में क्या इंटरेस्ट मिलेगा, इसका वन बाई एट निकाल लेते हैं, तो ये कितना आएगा, ये नाइन सिक्स, ठीक है। ये आ जाएगा पाँच अट्ठे चालीस पाँच, ठीक है, बचेगा कितना इधर आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, पाँच सौ बारह, इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसके बाद क्या निकालेंगे इंटरेस्ट, तो पाँच सौ बारह का वन बाई एट जो कितना आएगा, आप बोलो सर ये हो जाएगा आठ छिंग अड़तालीस और चौंसठ, ठीक है। इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तीसरे ईयर के लिए निकालेंगे तो ये क्या आएगा, वन के नीचे, वन के नीचे आएगा sixty four into one by eight, जो कि क्या आ जाएगा एट। इसका इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन और तीन पाँच पंद्रह, प्लस चार तीय बारह और छः तीय अठारह और एक उन्नीस, ठीक है, और आठ एकम आठ, इनको जोड़ लो, इनको जोड़ लो तो करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो जोड़ लेते हैं, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। कलर ये ले लेते हैं ना, ये हो जाएगा आठ दो दस और छः सोलह, सिक्स यूनिट डिजिट सब में दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा, नौ और तीन बारह और एक तेरह, तीन भी दो ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। फिर कैरी वन, पाँच और एक छः और एक सात और वन, वन सेवन थ्री सिक्स आ गया अपना करेक्ट आंसर, ठीक है।